कल 15 अगस्त 2023 है। पिछली बार सेंट्रल गवर्नमेंट ने ऐलान किया हर घर तिरंगा, पूरे मुल्क ने हर घर तिरंगा लहराया। इस मर्तबा सेंट्रल गवर्नमेंट का ये ऐलान है कि मेरी माटी मेरा देश, और दो दिन तक तिरंगा लहराया जाए और जश्न मनाया जाए। जिन लोगों ने आज़ादी में हिस्सा लिया था, कुर्बानी दी, अपनी जान को गंवाया, उनको खिराज अकीदत श्रद्धांजलि दी जाए। ये मोदी सरकार की तरफ से ऐलान किया गया है, विज़न दो हज़ार सत्तालीस। हम उस पार्टी की विचारधारा को हम पसंद नहीं करते, मगर सरकार में है और आज़ादी के ऊपर अगर कोई भी सरकार कोई प्रोग्राम देती है तो उस पर हम अमल करते हैं, क्योंकि ये हमारे मुल्क के का सवाल है, हमारे मुल्क में की आज़ादी का जश्न है। इसलिए सरकार में कौन सी पार्टी है ये हमारे लिए अहमियत नहीं रखती। इसी तरह हम पिछले साल भी malegaon शहर में जश्न मनाए थे और इस साल भी malegaon शहर में आज रात में भी चौदह अगस्त को हुब्बुल वतनी के गीत और शहीदों को श्रद्धांजलि देने के लिए शहीदों की यादगार के पास अशोक स्तंभ पर प्रोग्राम रखा गया है। कल सवा दस बजे अवामी झंडा बंधन, जो malegaon शहर का सबसे बड़ा अवामी झंडा बंधन होता है, वो होने वाला है। मगर इस शहर में ही कुछ फिरका परस्त जो मुसलसल जानबूझकर माहौल ख़राब करने की कोशिश कर रहे हैं, उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए कल पंद्रह अगस्त को एक पॉम्पलेट बांटा जा रहा है, हिंदवी स्वराज्य स्वातंत्र्यदिन पदयात्रा म्हणजेच हिंदू राष्ट्र स्थापनेच्या देशातील प्रथम शंखनाद malegaonत, के हिंदू हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए पहला जो शंखनाद यानी बजाया जाएगा वो शुरुआत malegaon से की जा रही है। ये किस तरह का मैसेज देना चाह रहे हैं और जो लोग प्रोग्राम आयोजित कर रहे हैं ये सब वही लोग हैं जो गढ़ की यात्रा में भांगड़ किए, जो दूसरी तरफ मामलात को बिगाड़ने की कोशिश करते हैं। ये सारे लोग एक ही हैं इस शहर में। उन पर कोई सख्त कार्रवाई नहीं होने की वजह से मुसलसल उनकी हिम्मत बढ़ती जा रही है। और पंद्रह अगस्त को सुबह नौ बजे प्रभु श्री राम मंदिर राम सेतु से श्री शिव तीर्थ यानी महाराज शिवाजी पुतले तक इस तरह का प्रोग्राम पंद्रह अगस्त को रखने का मतलब क्या है? जब दस्तूर ने, संविधान ने तिरंगे को सर्वश्रेष्ठ मान लिया, सबसे आला मान लिया, उसके बाद किसी और कलर की ज़रूरत हमको इस मुल्क में नहीं है।
और 15 अगस्त को सरकार अगर बोल रही है कि हर घर तिरंगा लहराओ, और कुछ लोग इस तरह की बात करते हैं कि भगवा हिंदू राष्ट्र और 15 अगस्त को ही, तो ये कहीं ना कहीं 15 अगस्त में जो जिन लोगों ने इस मुल्क के लिए कुर्बानी दी, वो गांधी हो, भगत सिंह हो, अशफाक उल्ला खान हो, मोहम्मद अली जौहर हो, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद हो, ये इन देशभक्तों की, इन लोगों की कुर्बानी पर सवालिया निशान खड़ा करने का काम ऐसे लोग कर रहे हैं। और ये बोला जा रहा है कि इसकी शुरुआत हिंदुस्तान में Malegaon से की जा रही है, तो इन लोगों पर कोई कार्रवाई सख्त से सख्त क्यों नहीं की जाती। दूसरा ये कि लाल किला बनाए, लाल किले पर हर वक्त 15 अगस्त हो, 26 जनवरी हो, तिरंगा झंडा लहराया जाता। ये भंगा भगवा झंडे का वहाँ पर एक सिंबॉलिक पोस्टर बना देते हैं, तिरंगे झंडे को साइड में किनारे पर लगा देते हैं। इसका क्या मतलब लिया जाए? ये देशद्रोही नहीं है क्या? ये शहर में Law & Order ख़राब करना नहीं है क्या? ऐसे लोग किसकी हिम्मत पे ये सब चीज़ शुरू करें? मेरा ऑब्जेक्शन यही है कि 15 अगस्त को तिरंगा झंडा हर जगह लहराया जाना चाहिए। 15 अगस्त को यौम आज़ादी है, जोश खरोश से मनाई जाए, लेकिन इस तरह का जो लोग हरकत कर रहे हैं, अगर इसी तरह इन लोगों की हरकत हुई, कोई दूसरा तबका कल उठकर खड़ा हो और वो बोले कि हम हरा झंडा निकालेंगे, कोई बोलेगा हम सिर्फ ब्लू झंडा 15 अगस्त को निकालेंगे, तो इससे मुल्क के हालात ख़राब होंगे, इससे शहर के हालात ख़राब होंगे। जब तिरंगे झंडे का अपमान हम इसको मानते हैं कि इस तरह का ऐलान जो है तिरंगे झंडे का अपमान है, और जब तिरंगे झंडे का अपमान मतलब देशद्रोह, इसलिए ऐसे लोगों पर अब पुलिस को सख्त एक्शन लेने की ज़रूरत है। सिर्फ अमन और शांति की बात करना या अमन और शांति कायम रखना ये बात बराबर नहीं है। Insaf Ke Saath Aman और शांति कायम रखना ये पुलिस की जिम्मेदारी है। पुलिस अगर ये बोलती है कि सब होने के बाद भी हम अमन शांति रखते हैं तो इंसाफ के साथ नहीं रखती। जब तक ग-, गलत को गलत नहीं बोला जाएगा, जो लोग कानून को हाथ में ले रहे हैं उनके ऊपर कार्रवाई नहीं की जाएगी, उस वक्त तक ऐसे लोगों की हिम्मत खुलेंगी। हमने पहली कोशिश ये की थी कि पुलिस डिपार्टमेंट से मिलकर इस मामले में बातचीत की जाए, मगर किसी वजह से उनके पास वक्त नहीं है या वो मिल नहीं सके। मिलने के बाद उनसे उस तरह से बातचीत नहीं हो पाई, इसलिए हम मीडिया को बुलाकर पुलिस डिपार्टमेंट को मीडिया के ज़रिए ये गुजारिश कर रहे हैं कि ऐसे लोगों पर सिर्फ कार्रवाई नहीं, सख्त कार्रवाई की जाए, ताकि इस तरह की हरकत और इस तरह की बातचीत इस शहर में बंद होना चाहिए जो मुसलसल चल रही है।
हमारा तो जवाब सीधा सा है, तिरंगा सबसे ऊंचा, तिरंगा ही सबसे ऊंचा रहेगा। Malegaon शहर में तो हमने ये शुरुआत चार साल पहले ही कर दी कि सबसे ऊपर तिरंगा लहराते हैं और हम कोशिश कर रहे हैं कि इसमें गैर मुस्लिम लोग भी कल उस प्रोग्राम में शामिल हों। मेरी आज उन लोगों से बातचीत हुई, क्योंकि ये, ये जो है ये मुझे किसी मुस्लिम लोगों ने नहीं दिया, बाकायदा जो सेकुलर जहन रखने वाले लोग हैं उन लोगों ने बुला के दिया कि ये सब चीज़ें बंद होना चाहिए, तुम पुलिस डिपार्टमेंट से बातचीत करो। इस तरह से हम भी इधर इस तरफ परेशान हो गए हैं, कभी भी कुछ भी ये लोग करते हैं और ये एक ही ग्रुप और पुलिस को समझ रहा है ये कौन लोग हैं। बस पुलिस की हल्की कार्रवाई या नहीं कार्रवाई की वजह से उनमें हिम्मत बढ़ रही है। हम चाहते हैं कि ये पम्पलेट बनाने वाले, ये पम्पलेट छापने वालों पे सख्त कार्रवाई हो और हमारा जवाब उस ताल्लुक से सिर्फ तिरंगा है। हम आज भी रात में तिरंगे के साथ जश्न मनाएंगे, हम कल भी तिरंगे के साथ जश्न मनाएंगे।